Hello Friends, आजके टॉपिक का नाम है स्पेसिफिक हीट कैपासिटी जो कि आपके स्क्रीन की सामने नजर आ रहा है स्पेसिफिक हीट कैपासिटी होती क्या है उसके लिए हम लोगों ने ये डाइग्राम पहले से एक ड्रॉ करके रखा हुआ है अभी ये डाइग्राम में आपको तीन बॉल्स दिख रहे, तीन स्पेर्स दिख रहे, आयन, कॉपर एंड लीड, या लेड, इन तीनों स्पेर्स को अगर हम ध्यान से देखते हैं, तो उपर जो ये वैक्स दिखाई दे रहा है, ये वैक्स में सबसे अंदर तक जो जाने वाल है, वो है हमारा आयन, उसके बाद में कॉपर और सबसे कम जो अंदर की तरफ गया है, वो है लीड, अब ये अंदर कैसे गया, क्योंकि ये पहले से heat किया गया था heat करने के बाद में इसको water में place किया गया water में place करने के बाद में कुछ देर बाद में इन तीनों की मतलब iron copper और lead इन तीनों का temperature जो है वो था 100 degree Celsius के आसपास ठीक है लेकिन अलग-अलग materials अलग-अलग compounds अलग-अलग elements हर एक element की अपनी एक specific heat capacity होती है उसका मतलब क्या होता है मतलब हमने topic लिख दिया specific heat capacity लेकिन उसका मतलब क्या है जैसा कि आप लोग देख रहे कि जब iron ball, iron spare को हमने इस wax में डाला तो वो सबसे ज़ादा नीचे गया है मतलब की वो सबसे ज़ादा hot था गरम था वो ठीक है ज़ादा गरम था और सबसे कम गरम होने में लीड दिखाई दे रहा है यहाँ पर क्योंकि लीड जो है वो इतनी ज़ादा दूरी तक गया ही नहीं इसका मतलब यह है कि amount of heat energy required to raise a temperature of a unit mass of an object by one degree Celsius is called the specific heat of that object specific heat is denoted by letter C ठीक है यह तो statements हो गई हम लोग इसके बारे में आ गया और कर रहे हैं इसी वीडियो में अब हम लोग वापस इस पर आ जाते हैं कि iron ball जो है यह फिर copper ball जो है यह फिर lead है यह तीनों की तीनों के mass जो थे वो same mass के consider किये थे mass था same ठीक है same mass था heat भी बराबर किये गए तीनों की 100 degree Celsius पर heated थे लेकिन specific heat capacity iron की जादा थी मतलब कि iron जो है वो जादा देर तक heat रोक सकता है जादा देर तक गरम रह सकता है इसी लिए iron जो है वो जादा नीचे तक गया इसको melt करते हुए इस wax layer को melt करते हुए ऐसे बहुत सारे substances है इसमें से कुछ substances यहाँ पे लिखे हुए water की specific heat capacity है 1 calorie per gram degree Celsius paraffin जो है उसकी है 0.54 kerosene की है 0.52 aluminium is 0.215 iron जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे specific heat capacity जो बहुत ही कम नजर आ रही है मतलब कि iron जो है वो बहुत ही जल्दी गरम हो जाता है जल्दी heat absorb कर लेता है iron जिसकी specific heat capacity कम होगी specific heat capacity जिसकी कम होगी less होगी वो ज्यादा जल्दी गरम हो जाएगा मतलब will get easily heated ओके ज्यादा heat absorb करेगा and absorb more heat more heat मतलब कि heat absorb करने वाला है वो iron जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा था उसके बाद copper आ जाता है ठीक है copper की और बहुत कम है लेकिन जितना ज्यादा जल्दी absorb करेगा उतने ज्यादा जल्दी वो heat को release भी तो करेगा absorb और release यह दोनों पॉइंट जो है वो एक साथ चलते हैं तो अगर इस नहीं iron ने जो heat जो है वो सबसे जादा absorb की है as compared to copper क्योंकि देखो copper यहाँ पर आया था copper की specific heat capacity तो iron से भी कम है ठीक है तो वो जल्दी ठंडा भी हो जाएगा iron वैसा नहीं है देखो वैसे water की अगर बात करें तो water तो iron से भी जादा specific heat capacity रखता है इसका मतलब क्या है कि iron जो है वो जादा heat को absorb करेगा जादा देर के लिए यह याद रखना है mercury जो है वो बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है उसके बाद में आता है silver silver उसके बाद में ठंडे होने में second number भे अगर in 8 में comparison किया तो aluminium जो है वो बहुत जल्दी heat हो जाता है even iron से भी जादा वो जादा heat produce भी करता है इसका मतलब ठीक है तो यह सारी चीज़े हमने देखी specific heat में इसके formula भी देख लेते हैं specific heat को हम small c से denote करते हैं यहाँ पर specifically लिख देता हूँ specific heat मतलब की छोटा सा c ठीक है mass आपको सबको मालूम है m लिखने की ज़रूत नहीं temperature को हम लोग triangle ऐसे बनाते है temperature मतलब heat यह triangle का मतलब heat होता है और यह temperature है degree Celsius में उसको measure किया जाता है और heat energy का formula बन जाता है m c t mass into specific heat of that object into the temperature to which that the object has been grazed मतलब temperature कितना बड़ा यह temperature कितना कम हुआ absorb हुआ यह release हुआ temperature decrease हुआ increase हुआ temperature वह ही रहने वाला है इससे related बहुत सारे numerical है जो हम लोग करने वाले है अब आ जाते हैं हम लोग hot cold object जो आपको यहाँ पर नजर आ रहा है और box जो है यह एक box दिया है heat resistance है मतलब कि इसके अंदर से heat जो है वो बाहर निकल के नहीं आ सकती इसलिए heat resistant लिखा हुआ है और इसमें अगर हम दो objects डालेते है hot object और cold object तो यह अब procedure क्या है heat exchange की बात चल रही है यहाँ पर जो next topic है हमारा that is heat exchange तो heat exchange कैसे होगी तो यह जो पानी है या फिर जो भी material है liquid material और यह जो cold object है यह hot object से हमेशा heat जो है वो absorb करना शुरू करेगा और यह तब तक चलता रहेगा जब तक दोनों के temperature equal नहीं हो जाते दोनों के temperature जो है वो same हो जाने चाहिए दोनों नहीं इस water का भी temperature जो है यह hot object का temperature और इस cold object का temperature इन सब का temperature जो है वो same होना चाहिए जब same हो जाएगा तो यह heat exchange का process जो है वो भी रुक जाएगा तीक है उसको बोलते हैं, heat exchange, बहुती चोटा सा topic है वो, ठीक है, अभी अगर बुझे किसी object की specific heat पता करनी है, तो कैसे पता करेंगे, इसके लिए नाम दिया गया है, एक method का, that is mixing method, mixing method किसमें यूज किया जाता है, ये यूज किया जाता है, ये यूज किया जाता है, calorie meter में, calorie meter, last year बी calorie meter था, उसका diagram था, तो अगर आप वो 8 standard की book में देखते हो, तो आपको calorie meter के बारे में सारी चीज़े समझा जाता है, calorie meter यूज किया जाता है, ठीक है, और अगर हम लोग किसी एक hot object को, ठीक है, कोई भी एक hot object है, उसको water में डाल देते है, calorie meter के अंदर, suppose ये calorie meter है, और ये बीच में और water के बीच में, अभी ये cold object नहीं है, समझ लो, यहाँ पे भी पानी है, ठीक है, और calorie meter के साथ भी, मतलब कि ये जो अंदर का जो region है, ये वाला region जो मैं blue में, आपको light blue में mark करके दिखा रहा हूँ, ये region भी थोड़ी थोड़ी heat जो है, वो absorb करना शुरू करेग इस hot object से, ठीक है, हर जगे से heat absorb होनी शुरू हो जाएगी, ये तब तक चलता रहेगा, जब तक ये solid object का, मतलब कि ये जो object है, इसका temperature, ये water का temperature और जो calorie meter का अंदर का जो surface है, उसका temperature, तीनों के तीनों equal नहीं हो जाते तब तक, ठीक है, तो इसका मतलब formula हमें मिल जाता है, heat lost by object is equal to heat gained by water plus heat gained by calorie meter थोड़ा सा screen कम है, इसलिए हम लोगो ने ऐसे लिग दिया, तीक है, इसको हम लोग denote भी कर सकते हैं, है ना, इसका formula भी तो बन चुका है अब, अब दिखिए, अगर हम लोग कहते है, heat lost by object, अगर मैं इसको specifically या लग से लिखू, heat lost by object, इसका formula क्या होगा, formula होगा कि भाई सबसे पहले तो उसका mass, mass क्या होता है, mass of the object, mass of object होगा, M, उसके बाद में, हम लोग, specific heat लिखेंगे, यह ना, उसकी specific heat, जो भी तरीके का object था, iron object था, aluminium था, जो भी था, specific heat, specific heat को कि से denote किया था, भाई, C से, है, उसके बाद में, कितना, कितना temperature जो है, वो lost हुआ है, या, कितना temperature decrease हुआ है, मैं decrease लिखे देता हुआ, decrease in temperature, मतलब कि यहां पर ऐसे कुछ, तो यह हो गया हमारा formula number one, ऐसे हमें 3 formulae बनाने, तो heat lost by जो है, इसको q लिखते है, और यह जो है, यह q1 होगा, और यह होगा q2, ठीक है, इस तरीके से अलग formulas बनेंगे, तो q is equals to q1 plus q2, यह q जो है, यह heat के लिए समझ लोग, यूज किया गया है, हम लोगों ने, इस तरीके से equation form होती है, और ऐसे calculate किये जाते हैं, अलग-अलग materials की specific heats, ठीक है, तोरंत example ले लिया, how much heat energy is necessary to raise the temperature of 5 kg of water from 20 degree Celsius to 100 degree Celsius, तो जैसे ही यह आ गया, तो हमारे पास में given क्या है भाई, given है mass, mass है भाई 5 kg, 5 kg का mass लिख दिया आपने, उसके बाद में आपको specific heat देखनी पड़ेगी, किस की specific heat देख रहे हैं हम लोग, water की specific heat देख रहे हैं, सही बोल रहा हूँ ना, water की specific heat कितनी है, तो मैं इसको scroll करके हम लोग, उपर देख लेत पड़ेगा one, चलिए भाई, one है, one है और क्या है वो, kilo calorie per kg degree Celsius, ऐसी कुछ है, ठीक है, units लिखने न, change in temperature, चलो, change in temperature, temperature change होने वाला है, कितना change होने वाला है, temperature, उन्होंने बोला था, 20 से 100 degree Celsius, तो, 100 माइनस 20 degree Celsius कर दो, दोस्तों, answer आपका आगया, 80 degree Celsius, है ना, अब हम लोग क्या करने वाले है, formula लेने वाले है, formula आएगा, energy, to be supplied to water, is equal to, ठीक है, is equal to energy gained by water, अब हम लोग इसके बाद में, formula डाल देते हैं, भाई, mass of water, specific heat of water, और जो change in temperature था, चुपचा पो डाल दो, मतलब M into C into triangle T, और इसके बाद में, शुरुआत कर दो, mass था 5 kg, ये था 1, और ये था 80 degree Celsius, है ना, इसके बाद में multiply करोगे, तो answer क्या आएगा, कितना आएगा दोस्तों, तो ये आएगा 400 kg calories का answer, ठीक है, तो इतना हमें heat लगने वाला था, to raise the temperature of water from 20 degree Celsius to 100 degree Celsius, पहला question जो है, वो solve हूँ चुका है हमारा, दूसरे question की तरफ बढ़ते हैं, चले दूसरा question लिख दिया है, मैंने की copper spare है, 100 gram का mass है, तो लिखना चाहिए, हमें सारी चीज़े लिखनी भी पड़ी ही, वैसे भी copper spare 100 gram का mass दिया हुआ है, temperature 100 degree Celsius raised हुआ है, उसका, okay, copper है, इसका मतलब specific heat क्या होगी, specific heat of copper, ठीक है, लिख लेते हैं, वैसे specific heat of copper, आप लोगों को, इसको table में देखना पड़ेगा, और इसे learn करना पड़ेगा, I think 0.1, 0.1, calorie per gram degree Celsius, ठीक है, यह ले लिए हम लोगोंने, और, और क्या दिया हुआ, इसके अंदर उन्होंने बोला है, कि calorie meter भी है, देखा है, यहाँ पर calorie meter दिखाए दे रहा है, calorie meter, copper calorie meter, तो calorie meter का specific heat कितना है, वो भी वही same ले लो, same consider करना है अभी के लिए, क्योंकि, यहना copper calorie meter लिखा हुआ है, मतलब कि copper का ही है, तो specific heat of calorie meter, दोनों same लिखने है, ठीक है, 0.1 calorie per gram degree Celsius, और क्या करना है इसके बाद में, उन्होंने जो बोला है, वो देखते है, कि copper spare का mass जो है, वो is heated to raise its temperature to 100 degree Celsius, and is released in water of mass 195 gram, and temperature 20 degree Celsius in a copper calorie meter, if the mass of the calorie meter is 50 gram, what will be the maximum temperature of water, maximum temperature of water, पता करना है, मतलब कि water जो है, वो 20 degree Celsius पे था, यह 100 degree Celsius पे था, मतलब कि अभी heat exchange होगी, समझ लो यह container है, container के अंदर भाई पाने डाल दिया गया है, यह पानी चला गया भाई, पानी चला गया, उसके बाद में हमारा copper का जो ball है, वो आ गया चुप चाप यहाँ पे, और फिर वो जो है, यह ज्यादा है, 100 degree Celsius का है, यह 20 degree Celsius का है, यह दोनों heat exchange करेंगे, मतलब कि actually heat ही exchange होगी, और calorie meter भी है, वो भी थोड़ी सी heat exchange कर लेगा अपने साथ में, है ना, तो यह सारी process होने वाले इसके अंदर, तो अब हम क्या करने वाले है, heat lost by solid object, मतलब कि हमारा heat lost by copper ball, ठीक है, heat lost by copper spare कर देते हैं, ठीक है, is equal to, heat gained by water, plus calorie meter, है ना, heat gained by copper, sorry, heat gained by water, copper ही बोल दिया मैंने, copper नहीं water होना चाहिए, चलो, water और plus calorie meter का भी योगदान है इसमें, यह भी heat absorption, करने वाला है, चलिए fine कर लेते हैं, तो सबसे पहले यह होगा q, यह होगा q1 और यह होगा q2, यह तो हम लोगों ने formula उपर भी लिखावा था, ठीक है, तो अब भी देखें क्या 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 करना है हमें, जो q है वो है, 100 into 0.1 into, अभी यह होगा हमारा, 100 minus T, अभी यह temperature पहले कितना था बॉल का, यह भाई हमें मालूम नहीं है, 100 gram यहाँ पे लिखा हुआ है, तो gram तो हमने, मास ले लिया हमने, m, c, t, समझ लो, यहाँ पे m into c into triangle t, लेकिन यह change in temperature कितना था, यह नहीं मालूम आपको, ठीक है, तो उसको t consider कर लिजे, दूसरा वाला, 100 minus जो पहले temperature था, उसको t consider करके हमने solve किया है, राइट, वैसे ही, अगर हम लोग heat gained by water करते हैं, तो वो होता है, मास 195 ग्राम्स का, specific heat 0.1, नहीं स्वाली, इसकी 1 होती है, तो 1 ही लिग दे था, उसी दे सीदे, और यह कितना है, पहले से, यह है, अभी बढ़ने वाला है ना temperature, तो t जो बढ़ने वाला था, वो नहीं मालूम, माइनस 20, 20 पहले था, बढ़ने की बाद कितना होँआ, यह नहीं पता था, राइट, वैसे ही, लास्ट, 50 ग्राम का कैलेरी मीटर था, स्पेसिफिक हीट 0.1 थी, और इसका temperature भी कितना बढ़ा, वो नहीं मालूम, पहले 20 डिगरी सेल्सियस था, ठीक है, अभी देखों हम लोग क्या करने वाले, अभी सबसे बेस्ट काम यह करना है, कि सिंप्लिफाय करने की कोशिश करते है, यहाँ पर आप लोग देखोंगे, यहाँ पर कुछ नहीं है, यहाँ पर आप लोग सीदे सीदे मुल्टिप्लाइ करके, 195 ब्रैकेट में, T-20 प्लस 50, 50 इंटु 0.1 सीदे सीदे 5 आजाता है, अंसर देखों, तो 5 और यह हो जाता है T-20, भाई, दोनों तरफ कॉमन ब्रैकेट से, तो क्यों ना फाइदा उठाया जाए जाए और उन दोनों कॉमन ब्रैकेट को एक साथ लिख के, यह फेक्टराइजेशन के जैसे हो जाएगा, 195 प्लस 5, यह आजाएगा, देखों, यहाँ पर 10 और यह 100-T, कोशिश करते हैं, तो देखों, यह आंसर आएगा हमारा T-20, और यह वजाएगा 200, और यहाँ पर होगा 10, और यहाँ पर होगा 100-T, भाई यह 200 और 0 कट कर देंगे, और इन सब को मल्टिप्लाइ करना शुरू करेंगे, यह वजाएगा 20T-400, यह साथ में भीज़ेगा, 100-400, ठीक है, इस इकोल स्टू 20, टी प्लस टी, यहाँ आएगा 21T, और यहाँ आएगा शारी प्लस होगा यह, तो यहाँ आएगा 500, अभी इसको 500 अपन, करते बैठे हो इसको किता देर तक करते बैठना है, तो T is इकोल स्टू 500 अपन 21, अभी यह डिविजन करने के बाद में शाय टेक्स का अंसर लिख देता हूँ, 23.8 डिगरी सेल्सियस यह आंसर आता है इसका, फाइनल अंसर, वाटर का टेंपरेचर जो है, वो 23.8 डिगरी सेल्सियस तक बढ़ जाएगा, ठीक है दोस्तों, क्वेशन नंबर 4 जो है, वो एक्चुली कैंसल हो चुका है, थर्ड और, शाहिद स जो की है, आपका क्वेशन नंबर B, यह आपको नहीं करना है, और क्वेशन नंबर C भी आपको नहीं करना है, तो रही बात आपके दो क्वेशन की, that is, क्वेशन नंबर ये, ये वाला, और क्वेशन नंबर ये वाला, तो यही दो क्वेशन आपको सॉल्फ करने हैं, और ब बने रही है चैनल के साथ और वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों एक बार चलिए बाई बाई थैंक यू टेक केर